यह विद्वाला दोस्तों मैं पहुंच गया हूँ गोरा देवी जी का घर नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब लोग उपीध आप सब लोग अच्छे होंगे मस्त होंगे चंगे होंगे स्वागत आपका मेरे नई ब्लॉग में और जिदी आपने इससे पहले वाला ब्लॉग नहीं देखा है मैं गया था इससे पहले मलारी जो कि चाइना बॉडर के एकदम नजदीक जो गाउं है वहां में गया था तो उसको भी आप जुरूप देखिए तो आज बात करते हैं नहीं ब्लॉग की आज मैं जाने वाला बहुती खास जगा जिनको कभी हम किताबों में पढ़ते थे आज मैं उनके गाउं में जाने वाला हूँ उनके घर में जाने वाला हूँ बच्पन से लेके कॉलेस तक की किताबों में हमने गौरा देवी के बारे में पढ़ा है तो मुझे आज सवबाग्य मिल रहा है रेण प्रखंड के चमुली डिष्टिक में रिणी गाओं में हैं तो आज आप बने रहे रहे ब्लोग में बहुत ही सुंदर सुंदर वहां के नजारे दिखाऊंगा वहां का कल्चर भी आपको दिखाऊंगा और गवर्व देवी का जो घर है उस घर भी मैं आपको लेके जाऊंगा कि उनका घर कैसा है आज रिणी गाओं में जाने का खास मकसद यह है कि आज एक बहुत बड़ा दिन है तो आज वहां पे उन पचासवी वर्सगाट चिपकुवानलगी मनाई जा रही है तो चलते हैं जबड़ी जबड़ी और कौस्ते हैं रिणी गाओं में दोस्तों यहाँ पर थोड़ा रुख चुके हैं यहाँ पर बहुत ही मस्त भ्यू मुझे दिखाए दे रहा था और मुझे लगा कि यह भ्यू क्यों न आपको भी दिखाए जाए क्या सुन्दर न जा रहा है उपर निला आसमान बरफ की चोटियां और नीचे यह हरे भरे सीड़ी नुमा खेत आपको दिखाए दे रहे हैं क्या मनमोहक वादियां यह बन तो कर रहे है कि इनी वादियों में एक अपना घर बसाया जाए और इनी वादियों में डेली घुमा जाए या नजारा होगा दोस्तों वो भी साथियों सुंदर सुंदर नजारों को आप मजा लीजिए और साथ में लाइक का बटन जरूर दबाईए और जिसने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ऐसे सुंदर नजारे साहिर ही आपको कभी देखने को मिलेंगे और इस परकार की आप देख रहे हैं तो हम थोड़ा खारे यहां पर मोमो उसकी बात चलते हैं आगे के लिए आपने रोबलॉक के साथ दोस्तों आपको थोड़ा पहाड़ों के घर दिखाते हैं देखो क्या सुन्दर सुन्दर लोगों ने पहाड़ों के बीच में बनाए वे हैं थोड़ा जूम करके मैं आपको दिखाते हैं पु Really कच्छुपक के लोगष पहाँ पहाँ कि अधिय। कि अधिय। प्रफ। तो ध्यार हो सायद क्या वो तो उतको गाड़ी हमने यापर खड़ी कर ली है यह से थ्वड़ा पेदल जाने का रास्ता है तो उपर थ्वड़ा चड़ाई है पर आपको दिखाते हैं रेणी गाऊं चले यह है गौरा देलजी का मुख्या इस्वृतिेद्वार यहां से रेणी का रारंब होता है और यानी गाओं में जैसे कि हम पहुंसने वाले कुछी छणों में आप बने रहो ब्लॉक के साथ तो यहां से थोड़ा पैदल चलने के लिए थोड़ा खड़ी चड़ाई है चड़ाई पर हम चल रहे हैं एक दम खड़ी चड़ाई है दूस्तों बहुत ही ज्यादा बहुत ज्यादा खड़ी चड़ाई है दोस्तों सांस फुल गई है यह यहां की पारंप्रिक ड्रेस जाए टाइंट दिखाए दे रहा है अभी हमें वहां पर पहुंचने है तो थोड़ा ही दूर है जिन लोगों को पता नहीं है गौरा देवी के बारे में उन्हें मैं बता दूँ कि गौरा देवी एक बहुत परसिद नाम है देश ही नहीं विदेश में भी गौरा देवी को चिपको वूमेन नाम से समानित किया गया है उनके द्वारा एक आंदोलन चलाया गया था जिसको चिपको आंदोलन के नाम से जाना जाता है जिस समय बहुत सारे पेड़ काटे जा रहे थे उस समय गौरा देवी ने वो उनके साथियों ने पेड़ों पे चिपक के पेड़ों की जान बचाई थी जिसलिए इस आंदोलन को चिपको आंदोलन नाम दिया गया इसी वज़े से देश और विदेश में इनको चिपको ओमन के नाम से जाना जाता है दोस्तों ये है गौरा देवी का मूल गाउं जहां पे अभी हम पहुँच चुके हैं परोर से खड़ा उपर है परोर आपको दिखाई दे रही हुई परोर काफी नीचे है तो मूल गाउं में पहुच चुके हैं सास्कृतिक कारेगर में आपको हो रहे है अभी आपको गौरा देवी का जो मूल गर है उससे भी मैं दिखाऊंगा आप बने रहो वीडियो के साथ पहाड के कल्चर से जो लोग भी परिचित नहीं है तो उन्हें मैं ये बता दूँ कि जो आपके ड्रेस देख रहे हो जो आप ही पहनावा देख रहे हो ये भोटिय जनजाती के लोग हैं और भोटिय जनजाती के लोग ही इस परकार का पहनावा पहनते हैं और यहां पे जातर भोटी जनजाती के लोग ही निवास करते हैं और रेणी ग्राम में मैं पहुँच चुका हूँ थोड़े देर में मत दिखाता हूँ गौरा देवीजी का घर और मिलाता हूँ उनके घर के सदस्यों से गौरा देवीजी का घर यही होगा? यह इंगी दिरवाला इस पिला वाला यह पका मठान और यह यह किसे और का है? अच्छा वहार देवीजी के बेटे यह उनकी बेटे है? नहुसकार जी आज आपके घर पहुँच गया है दोस्तों मैं पहुच गया हूँ गौरा देवीजी के घर में यह है गौरा देवीजी का घर मेरे साधा सुवन सिंग जी यह इनके नाती है गौरा देवीजी के और मूरुप से यहीं पर रहते हैं और जो चिपको मुमेंट है उसको आगे बढ़ाने के लिए आपकी तरफ से कुछ पर्यास के जा रहे हैं या आपकी गाओं की तरफ से अभी फिल्ड में ही उतरे हैं इस कारेकरम को हम समय समय पे जैसे पेड़ पोते इतियाजी लोगो को जागरूप करते रहते हैं और आप में देखो इस कारेकरम को हमाने मकसद यह किस कारेकरम की दरफ दुनिया को संदेश दिया जाएगा और आप से मिलके बहुत ज़्यां कि आप का मुझे यहां पर गर्स दर्सन हएई आपका प्यार मुझे मिला पौत ही हर्श उलह से आज कर वर्स गाठ मनाए गई तो आप कुछ कहना चाहोगे इस तो धन्यवाद सर आपका मेरे साथ थे चंद्र सिंग जी गौरा देवी जी के पुत्र दुबार आप से कभी मुलाकात यहां पे जरूर होगी दुबार आपको मिलेंगे दोस्तों गौरा देवी का जो मूल घर है वो यह है जो आपको सामने पर रिखाए दे रहा है और जहां पर अभी हमने वीडियो शूट किया है वो नया घर है साथ उनके लड़के ने वो घर बनाया है लेकिन मूल घरों का वही था अ-जी दञा पेरह स्वेआ सर्दों जोट कि दो चाहर रहे हिना कि भी हम जानने वाले । उनके घर में चाइपीने जा रहे है वाँ वाई मज़ा आगया इनके घर पे आके क्या सुन्दर नजारा इनके गड़ से दिखाए दे रहा है वाँ खुबसूरत नजार इनके गड़ से दिखाए दे रहे हैं वाँ वाई प्यारा सा पपी अब जा रहे हम रेड़ी गाउं से नीचे सडक में जहां पे गाड़िया खड़ी कर रखी है यहां से थोड़ा काफी जाने के लिए है थोड़ा टाइम बगेगा जाने में पहाडों में पहले इस परकार के घर आपको देखने को मिलते थे अभी भी हैं पर जातर अब नए डिजाइनिंग में यहां मकान बन पा रहे हैं सड़का चुकी यह सातियों दोस्तों आज की वीडियो में आपको क्या च्छा लगा कमेंट करके जरूर बताईए और इस परकार के मज़दार वीडियो आगे भी आते रहेंगे आप चैनल के साथ बने रहो जिन लोगों ने अभी तक चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो यह लाल कलर का जो नीचे बटन दिख रहा है इसको जरूर दबाईए गंटे का बटन जरूर दबाईए ताकि आप मेरे आने वाले और वी वीडियो देखते रहो मिलते हैं फिर किसी नई व्लोग के साथ आज का व्लोग करते हैं यहीं पर समाप तब तक के लिए टाटा बाई बाई